80 रुपे उधार लेकर बनाई 1600 करोड की कमपनी मुंबई की रहने वाली जस्वंती बैन जी ने अपना और अपने साथ 6 अन्य गरी मैलाओं का परिवार चलाने के लिए 80 रुपे का कर्ज लेकर पापड बनाने का काम सुरू किया 15 मार्च 1969 को पहला पापड बेला गया था जो आज पापड की सबसे बड़ी कमपनी लिजज़त कहलाती है इस संघर्ष के समय में पहले इनका मुनाफ़ा केवल 50 पैसे था और आज लिज़त पापड का टर्न ओवर 1600 करोड का है आज इसमें 50,000 से ज़्यादा महिलाएं काम करती है 25 से ज़्यादा देशों में लिज़त पापड बेचा जाता है दोस्तों बड़े से बड़ा बिजनस पैसे से नहीं बलकि एक आइडिया से बड़ा होता है